Welcome to Subham Tech आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि UPSRTC का Online Reservation की जो New Website है उस पर आप कैसे Reservation कर सकते हैं तो इस वीडियो को लास तक देखना सबसे पहले आपको इस Website पर आ जाना है इस Website की लिंक आपको इस वीडियो के Description Box में और Comment Box मिल जाएगी ये Website काफी अच्छी है Grrivence, Complain, Help I Number सब कुछ इस पर दिया है पहले काफी मुश्किल होता था कि अगर आपका पेमेंट अटक जाता था तो वड़ी दिक्कत होती थी आप इन्होंने Email ID वगरा सारी चीज़ दी है ये एक अच्छी बात है चलिए बिना देरी करें आपको बुक करना सिखाता हूं टिकेट जैसे वेबसाइड आप ओपिन करेंगे ये पेज आपके सामने आएगा तो आपको फ्रॉम में लिखना है कि कहां से आप जाना चाते हैं तो मैं या लिखता हूं आगरा जल्दी से मैं आगरा टैप कर दूँँआ तो आगरा के जितने भी बस्टेंड है सारे आजाएंगे मैं आगरा ISBT चूज कर लेता हूं अब तू आपको जाना का है मुझे लखनाव जाना है तो लखनाव के सारे स्टेशन सा आजाएंगे मैं लखनाव स्टेशन कर लूँगा अब मुझे बस टैप स्टेशन करना हूँआ काफी तरीके की बस चलती है यूप रोड़ेज में पिंक बस एसी बस इसकैनिया नॉन स्टॉप इसकैनिया जन रत तो ये सारी बस्ट आजाएंगी तो आप जिस बस में चाहना चाहते हैं वोड़ेजिए मैं यहाँ पर all select करूँआ देन आपको date select करने हैं कि किस दिन आप जाना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से अपनी जो date है वो select कर सकते हैं देन नीचे आपको click कर देना check availability तो सारी जो बसेज हैं उस रूट की वो आ जाएंगी देखिए आचुकी हैं सारी बसेज और जो बसेज होती है उनका बस का टैप लिखके आता है और जो स्टाफ है वो vaccinated है या नहीं है वो भी लिखके आता है कितना फेयर है, कितने क्लोमीटर है कितनी seat खाली है, किस bus stand से, कौन से bus stand को जा रही है बस वो सारी जानकारी इस website में बिल जाएगी और graphics बोले तो काफी ज़्यादा अच्छे हैं इस website के और काफी अच्छी effective website है पुरानी वाले से काफी अच्छी है पुरानी वाले में काफी सारे glitches थे, technical error आती थी तो अब आपको simply book पे click कर देना है जैसी आप book पे click करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना mobile number लिखना है तो जल्दी से मैं अपना mobile number लिख देता हूँ और continue करके आगे आपको दिखाता हूँ mobile number fill करने काथ आपके mobile पर OTP आएगी तो OTP verify करके मैं आगे आपको दिखाता हूँ जैसे ही आप OTP verify कर देंगे देन आपके सामने जो seating plan है वो आ जाएगा bus का तो आप ऐसे seat है वो select कर सकते हैं एक से ज़्यादा भी seat आप book कर सकते हैं एक ही number पर तो ऐसे book कर सकते हैं तो मैं अपनी जो एक seat टिकेट एक seat book करना चाहता हूँ तो एक seat book करके reserve ticket पर click कर दूँगा देन आपको passenger की detail है वो add करनी होगी जैसे name, gender, ace, ticket type वो automatic आएगा देन email id, mobile number तो जल्दी से भी मैं add करता हूँ पे now पर click करके आपको दिखाता हूँ देन आपकी सामने payment page आजाएगा आपको payment कर देना है जैसे ही आप payment कर देंगे आपकी जो ticket है वो successfully book हो जाएगी तो आज की वीडियो बस इतना ही था I hope आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी मैं आपके लिए ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बैल आइकन दबा लीजिए जिसे के next time मैं आपके लिए वीडियो लंग हो तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा जै हिन जै भारत